हेलो फ्रेंड्स, मैं राशिद अली एक बार फिर आपका आपके अपने चैनल POLYTECHNIC CLASSES में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, जैसा आपको पता है, हम UEE utilization of electrical energy को MCQs की फॉर्म के तरह से हम कवर कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज हमारा जो MCQs है उसकी सीरीज का लेक्चर नंबर 6 होने वाला है। इससे पहले हम 5 लेक्चर कवर कर चुके हैं। अगर आपने हमारे वो लेक्चर नहीं देखे तो हमारी प्लेलिस्ट में जाकर उनको वॉच कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एक चीज़ और बता दें कि एग्जाम से पहले हम आपके जो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल के जितने भी सब्जेक्ट चल रहे हैं हमारे चैनल पर, उसको हम कवर कराएंगे। और काफ़ी हमारे जो सब्जेक्ट हैं उसको हमने कवर करा ही दिया है। जैसे आपका EDD सेकंड हो गया, उसको हम कवर करा चुके हैं MCQs की सीरीज की फॉर्म में। अब हम उसका क्रैश कोर्स लेकर आएंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा जो टारगेट है वो 5 तारीख तक, 5 जुलाई तक आपका जो कोर्स है उसको MCQs की तरह कवर कराकर उसके बाद हम वन लाइनर आपके लिए एक सीरीज लेकर आएंगे और एग्ज़ाम से पहले उसको भी कवर करेंगे। फ्रेंड्स, हमारा मोटिव ये है कि एग्ज़ाम से पहले सारे बच्चे अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर पाएँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने साथियों के साथ इसको शेयर कर लीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ें और इस सेशन का फ़ायदा उठा पाएँ। फ्रेंड्स, एक चीज़ और बता दें कि आप अगर हमारे इस वीडियो सेशन का pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज का सेशन। फ्रेंड्स, अ, मैं आपको बता दूं कि हमारे इस चैनल पर electrical first year final year के अलावा electrical first year second year के भी कोर्स को कवर किया जा रहा है। तो आपका फ्रेंड किसी भी ब्रांच से, किसी भी सेमेस्टर से हो, चाहे वो इलेक्ट्रिकल का हो, चाहे वो मैकेनिकल का हो, चाहे वो सिविल का हो, आप उसके, उसके भी साथ इसको शेयर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन है। तो वो हम MCQs लेकर आए हैं इलेक्ट्रिक हीटिंग से। इससे पहले हम जो MCQs करा चुके हैं वो एल्यूमिनेशन से करा दिया हमने फ्रेंड्स, जो हमारा एल्यूमिनेशन है फ्रेंड्स, एल्यूमिनेशन से हमने करा दिए, इलेक्ट्रिकल वेल्डिंग से हमने करा दिए न्यूमेरिक जो आपके MCQs हैं उसको, इलेक्ट्रिकल कूलिंग से हमने करा दिए आपके जो MCQs बनने वाले हैं, इलेक्ट्रिकल कूलिंग। फ्रेंड्स, आज जो हम कराने वाले हैं, आज हम कराने वाले हैं इलेक्ट्रिकल हीटिंग से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके MCQs बनने वाले हैं उनको। तो फ्रेंड्स लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट MCQs लेकर आए हैं। आज हमारे जो MCQs हैं वो 23 हैं, 23 MCQs हैं और बहुत इंपॉर्टेंट MCQs होने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 1 में कहा गया है, क्वेश्चन नंबर वन में, वन में बोल रहा है इंडक्शन हीटिंग प्रोसेस में डैश अधिक होती है। मीन्स ये पूछना चाह रहा है कि इंडक्शन जो हीटिंग है उस प्रोसेस में क्या अधिक होती है। तो फ्रेंड्स, वोल्टेज अधिक नहीं होता है। अगर हम बात करें फेज़ एंगल, तो फेज़ एंगल का कोई मतलब नहीं है यहाँ पर, करंट भी अधिक नहीं होती, अधिक होती है हमारी फ्रिक्वेंसी। अगर हम बात करें, कभी कभार ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फ्रिक्वेंसी का किस किस मेथड में या फिर कौन से हीटिंग मेथड हैं जिसमें फ्रिक्वेंसी का कंट्रीब्यूशन है या फ्रिक्वेंसी का यूज़ किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं, इंडक्शन हीटिंग में, इसको लिखते हुए चलेगा फ्रेंड्स, इंडक्शन हीटिंग हो गई। सेकंड है आपकी डाइलेक्ट्रिक हीटिंग। तो इन सब में हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, आपका जो फ्रिक्वेंसी है उसका यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। हाई फ्रिक्वेंसी के साथ हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं जिससे क्या हो, हमारी जो हीट है वो ज़्यादा जनरेट हो। तो इसी प्रकार आपका जो क्वेश्चन नंबर वन में कहा गया है, क्वेश्चन नंबर वन में कहा गया है फ्रेंड्स आपसे कि जो इंडक्शन हीटिंग है उस प्रोसेस में अधिक होती है, क्या अधिक होती है, तो आपकी फ्रीक्वेंसी उसमें अधिक होती है। तो option B is the right answer question number one का। नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहा गया है, तो क्वेश्चन नंबर टू में बोल रहा है फ्रेंड्स इंडक्शन, इंडक्शन और सॉरी इंडस्ट्रियल और इंडक्शन फर्नेस का पावर फैक्टर होता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जो इंडस्ट्रियल लोड होता है, अगर मैं आपको इंडस्ट्रियल लोड की बात करूं तो फ्रेंड्स जो इंडस्ट्रियल लोड होता है उसका पावर फैक्टर बहुत लो होता है। लो कैसे होता है, अगर मैं बात करूं इंडस्ट्रियल लोड की, तो इंडस्ट्रियल जो लोड होता है वो आपका प्योरली इंडक्टिव की तरह बिहेव करता है, मीन्स इंडक्टिव लोड होता है। अगर इंडस्ट्रियल लोड की बात करें फ्रेंड्स तो इंडक्टिव लोड होता है आपका इंडस्ट्रियल लोड। और इंडक्टिव, अगर हम इंडक्टेंस के जो पावर फैक्टर की बात करें उसका पूरा पावर फैक्टर होता है, मतलब लैगिंग होता है, लैगिंग होता है। अगर मैं इसकी वेवफॉर्म बनाऊँ तो लैगिंग ऐसे होता है, आपका जो वोल्टेज है उसको 90 डिग्री से आपका जो करंट है वो लैग करता है फ्रेंड्स। तो ये क्या है, लैगिंग पावर फैक्टर है यहाँ पर, वेरी लैगिंग मीन्स बहुत ज़्यादा लो है और बहुत ज़्यादा मीन्स बहुत लो है और लैग, लैग कर रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो very low and lagging power factor, तो आंसर डी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। जबकि अगर लैगिंग की बात करें तो लैगिंग नहीं है, लैगिंग तो है पर बहुत वेरी बहुत कम है, बहुत माइन्यूट, माइन्यूट सा है। हाई तो हो ही नहीं सकता, हाई लैगिंग भी नहीं हो सकता, हाई लीडिंग भी नहीं होगा, ठीक है। तो लो, वेरी लो लैगिंग, ठीक है। नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा गया है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला है निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत के ऊष्मीय प्रभाव मीन्स हीटिंग इफेक्ट पर, हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पर कार्य करता है। तो मैं आपको बता दूं हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्या है। हीटिंग इफेक्ट का मतलब है H बराबर I square R T, means जितनी ज़्यादा करंट है साथ के साथ आपका प्रतिरोध कितना है, कितना समय लग रहा है, उतनी ज़्यादा आपकी हीट का जनरेशन होगा। तो जो इलेक्ट्रिकल उपकरण है वो जनरली आपका इसी नियम को फॉलो करते हैं, इसी इफेक्ट को प्रदर्शित करते हैं, तो इसी को हम बोलते हैं ऊष्मीय प्रभाव। ये है हमारा ऊष्मीय प्रभाव, इसी को हम दूसरे नाम से जानते हैं जूल्स लॉ या ऊष्मीय नियम, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको भी नोट डाउन करते हुए चलेगा। तो यही बोलना चाह रहा है कि हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पर कार्य करता है। तो अगर मैं एक ही बात करूं, एक क्या है आपका इलेक्ट्रिक फर्नेस, इलेक्ट्रिक फर्नेस भी करती है फ्रेंड्स, गीज़र, गीज़र भी करता है, इलेक्ट्रिक आयरन, आयरन भी करती है, नेक्स्ट है आपका वैक्यूम क्लीनर, जबकि वैक्यूम क्लीनर आपका हीटिंग इफेक्ट पर वर्क नहीं करता है, तो ऑप्शन डी वाला करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आपका फोर में बोला गया है ऊष्मा का संचरण, हीट ट्रांसफ़र ठोस वस्तु में किस प्रकार होता है। मीन्स कहने का तात्पर्य यह है फ्रेंड्स कि जो आपकी सॉलिड है या फिर जो आपके सॉलिड पदार्थ हैं तो उनमें बोला जा रहा है, सॉलिड मटेरियल में बोला जा रहा है कि जो आपकी हीट है उसका ट्रांसफ़र कैसे होगा। तो मैं आपको बता दूं, अगर किसी भी प्रकार के आपका जो सॉलिड मटेरियल है फ्रेंड्स, तो उसमें आपका जो हीट का कंडक्शन हो रहा है या हीट ट्रांसफ़र जो हो रही है वो कंडक्शन की तरह होती है। अब कंडक्शन का मतलब क्या है? कंडक्शन का मतलब ये है फ्रेंड्स कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं या फिर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो अपनी हीट का ट्रांसफ़र दूसरे मॉलिक्यूल्स को कर देते हैं, दूसरे तीसरे को कर देते हैं। अगर मैं एक लेआउट के माध्यम से बताऊं तो ये है आपका मेटल, ये है आपके मॉलिक्यूल्स। अब यहाँ पर हमने क्या किया फ्रेंड्स, यहाँ पर आपने कैंडल को जला दिया, मीन्स कोई आग यहाँ पर बर्निंग करा दी। अब आप जब यहाँ पर आग बर्निंग कराओगे तो ये आपने देखा होगा कि अगर आप इधर हाथ लगाते हैं फ्रेंड्स, इस वाले को टच करते हैं तो यहाँ पर आपको हीटिंग का इफेक्ट नज़र आता है, या फिर यहाँ पर आपको ऐसा लगता है बहुत हॉट हो चुका है। तो वो क्या रीज़न है? वो रीज़न ये है कि यहाँ वाले जो मॉलिक्यूल्स हीट अप हो जाते हैं वो क्या करेंगे, नेक्स्ट को अपनी उसमें ट्रांसफ़र करेंगे, ये नेक्स्ट को, ये नेक्स्ट को, और ये प्रोसेस तब तक चलती रहेगी जब तक यहाँ का टेम्परेचर और यहाँ का टेम्परेचर इक्वल ना हो जाए। इस वाली प्रोसेस को हम बोलते हैं कंडक्शन। ठीक है, तो यही आपका जो सॉलिड है उसमें हीट का ट्रांसफ़र होता है आपका कंडक्शन की प्रोसेस के थ्रू। जबकि अगर कन्वेक्शन की बात करें तो कन्वेक्शन का आपका जल जो होता है, जो वाटर है, वाटर में आपका कन्वेक्शन का होगा। और अगर मैं रेडिएशन की बात करूं तो रेडिएशन जो आपकी सोलर एनर्जी है, मीन्स जो सन से रेज आ रही हैं फ्रेंड्स, जो सन से रेज आ रही हैं वो आपका हीट का ट्रांसफ़र कराती हैं, हीट का ट्रांसफ़र कराती हैं रेडिएशन की फॉर्म में, मीन्स फोटोन की फॉर्म में। तो इन सबको नोट डाउन करते हुए चलेगा। ऑप्शन इसका कौन सा है आपका, ऑप्शन है इसका आपका कंडक्शन। ठीक है, नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर फाइव में कहा गया है एक लौह पदार्थ है जिसको गर्म किया जाता है तो उसमें ऊष्मा किस तरह संचरित होती है। तो मैं आपको बता दूं लौह पदार्थ क्या है आपका, एक सॉलिड है। तो सॉलिड में आपको पता है किस तरह से ऊष्मा का संचरण होता है, तो कंडक्शन की प्रक्रिया के द्वारा। जैसे ऊपर वाला है ऊपर और ये जस्ट एक दूसरे से इंटरलिंक है, सेम क्वेश्चन है, बस इनकी लैंग्वेज चेंज हो गई फ्रेंड्स। तो आपका option B is the right answer. Next पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कहा गया है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोल रहा है क्या फ्रेंड्स, देख लीजिएगा यहाँ पर सूर्य ऊष्मा मतलब सोलर हीट, सौर हीट बोल सकते हो, सोलर ऊष्मा, सोल, सूर्य ऊष्मा बोल सकते हो, मतलब सूर्य का प्रकाश की बात कही कि उसकी ऊष्मा की किस प्रकार संचरित मीन्स ट्रांसफ़र होती है। तो मैं आपको बता दूं जो सन की रेज हैं या फिर जो सन का प्रकाश है रेडिएशन के फॉर्म में, वो फ्लो होता है या फिर प्रवाहित होता है या ट्रांसफ़र होता है। जो आपका हीट है, मीन्स जो सन की हीट है, वो आपकी रेडिएशन के फॉर्म में संचरित होती है या फिर ट्रांसफ़र होती है। तो आपका ऑप्शन सी वाला करेक्ट हो जाएगा। अब मैं दो चार पॉइंट और बता दूं इसी के बारे में। तो रेडिएशन का मतलब ये होता है फ्रेंड्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फॉर्म में, मीन्स एक वेव की एक तरंगों की फॉर्म में जो ऊष्मा का संचरण हो रहा है, तो वो आपका क्या कहलाएगा, वो आपका रेडिएशन कहलाएगा। अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूँ तो इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है फोटोन। फोटोन की ऊर्जा, जैसे सन है, सन है, सन से जो एनर्जी निकल कर आ रही है वो फोटोन की फॉर्म में आ रही है, और जो फोटोन निकल कर आ रहे हैं मीन्स जो बीम है फोटोन का, जो फोटोन का बीम है उसी को हम बोलते हैं रेडिएशन, ठीक है। तो रेडिएशन ये हो गया आपका। और फोटोन की अगर मैं ऊर्जा की बात करूं तो इसको भी नोट डाउन करते हुए चलेगा, एच न्यू, ये है आपकी जो आपका फोटोन है उसकी अगर ऊर्जा की बात करी जाए तो उसकी जो ऊष्मा है, ऊष्मा उसकी होती है एच न्यू, ठीक है। इसको भी नोट डाउन करते हुए चलिएगा, कभी कभार पूछ लेता है कि आपकी फोटोन की जो ऊर्जा है, ऊष्मा है या ऊर्जा है वो क्या होती है, तो एच न्यू होती है, ठीक है। नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कहा गया। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहा है विद्युत उपकरण जैसे हीटर, बल्ब, इंडक्शन फर्नेस आदि किस नियम पर कार्य करते हैं। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये सारे के सारे क्या हैं, विद्युत के हीटिंग इफेक्ट पर कार्य करने वाले हैं, विद्युत के ऊष्मीय नियम पर या फिर heating effect of electricity. Option A बोला है विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव, ऑप्शन बी में कहा गया है विद्युत प्रेरण, सी बोल रहा है दोनों, जबकि दोनों भी नहीं होगा, प्रेरण भी नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन गलत है। आपका ऑप्शन है फ्रेंड्स विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया, क्वेश्चन नंबर एट में बोला है निम्नलिखित में से कौन सा जूल नियम या ऊष्मा के नियम को प्रदर्शित करता है। तो मैं आपको बता दूं जूल्स नियम क्या कहता है, अभी जस्ट मैं आपको बता चुका हूं friends, I square R T होता है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा कौन सा आपको ऑप्शन है इसमें, तो आपका ऑप्शन हो गया बी वाला, H equal to I square R T friends. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हीट ट्रांसफ़र, हीट ट्रांसफ़र की कितनी विधियाँ होती हैं? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं हीट ट्रांसफ़र के जो मेथड हैं, जो विधियां हैं वो तीन हैं। मैं आपको बता दूं कौन-कौन सी तीन हैं। पहला है आपका कंडक्शन, दूसरा है आपका कॉन्वेक्शन, तीसरा है आपका रेडिएशन। रेडिएशन। तो फ्रेंड्स अगर कंडक्शन की बात करें तो जो सॉलिड होते हैं उसमें जो हीट का ट्रांसफ़र होता है वो कंडक्शन की तरह होता है या कंडक्शन की फॉर्म में होता है। और अगर बात करें हम लिक्विड की या गैसेस की या सिंपली लिक्विड की बात करें तो जो लिक्विड होते हैं, लिक्विड वाला मटेरियल है या लिक्विड पार्टिकल्स हैं, लिक्विड मटेरियल है, तो उसमें आपका जो ऊष्मा का संचरण है वो आपका कॉन्वेक्शन के थ्रू होगा।
कन्वेक्शन विधि के थ्रू। जैसे आपका जो आ, पानी को हम गर्म करते हैं फ्रेंड्स, बबल्स क्रिएट होते हैं या फिर जो हीटअप होता है वाटर, तो वो कन्वेक्शन के थ्रू होता है। अगर हम रेडिएशन की बात करें तो रेडिएशन हमारा जो गैस के पार्टिकल्स हैं या फिर जो गैसेस हैं, तो गैसेस में जो आपकी ऊष्मा का ट्रांसफ़र हो रहा है तो वो रेडिएशन की फॉर्म में होता है। या अगर हम बात करें कि रेडिएशन, तो रेडिएशन आपने देखा होगा जो सोलर लाइट है, सन से जो रेज आती हैं, जो फोटोन आते हैं प्रकाश लेकर या फिर ऊष्मा लेकर, तो वो किस फॉर्म में आते हैं? वो रेडिएशन के फॉर्म में आते हैं। तो तरंगों की फॉर्म में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फॉर्म में, विद्युत चुम्बकीय तरंगों की फॉर्म में जो ऊष्मा का संचरण होता है उसको हम कहते हैं फ्रेंड्स रेडिएशन। तो ऊष्मा की संचरण होने की या फिर हीट ट्रांसफ़र की कितनी विधियां हैं फ्रेंड्स? तो तीन विधियां हैं। Option B is the right answer. Next पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर टेन में कहा गया है फ्रेंड्स स्टीफन का नियम है। तो स्टीफन का नियम क्या है? अगर हम इस वाले की बात करें तो ये जूल जूल का नियम है फ्रेंड्स, इसको भी लिखते हुए चलिएगा। ये जूल्स लॉ है। कौन सा लॉ है? जूल्स लॉ, ऊष्मा का नियम, ठीक है। ऊष्मा इसके माध्यम से उत्पन्न होती है कि कितनी हीट ट्रांसफ़र हुई। अगर हम किसी विद्युत उपकरण की या विद्युत डिवाइस की बात करें, इलेक्ट्रिकल डिवाइस की बात करें, जितनी धारा यहाँ पर फ्लो होगी उतनी ज़्यादा हीट जनरेट होगी, जितना उसका प्रतिरोध होगा उतनी ज़्यादा वहाँ पर हीट जनरेट होगी, जितने समय तक आप धारा प्रवाहित करोगे उतनी इंक्रीज आपकी हीट हो जाएगी। तो इस ये वाला जो ए वाला ऑप्शन है ये है आपका जूल्स लॉ। अगर हम स्टीफन नियतांक स्टीफन की बात करें तो स्टीफन वाला जो आ, नियम है वो आपका ये है, H equal to five point seven two into ten to the power minus four kelvin, E of T one upon thousand की power four minus T two upon thousand की पावर फोर। फ्रेंड्स अगर टी वन टी टू की बात करें तो ये हमारा जो टेम्परेचर है उसमें वेरिएशन है, इनिशियल टेम्परेचर फाइनल टेम्परेचर। तो ये है हम आपका स्टीफन का नियम। अगर पीवी की बात करें तो ये आपका स्टीफन का नियम नहीं है, ये सिंपल आपकी पावर है, बी आई सिंगल फेज की पावर है ये, और डी वाला वैसे ही गलत हो गया friends, none of the above है इसलिए, ठीक है। तो नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व इलेवन में कहा गया है प्रतिरोध तापन मीन्स रेजिस्टेंस हीटिंग की कितनी विधियां हैं। तो मैं आपको बता दूं रेजिस्टेंस हीटिंग की दो विधियां हैं। रेजिस्टेंस हीटिंग की कितनी विधियां हैं फ्रेंड्स? दो विधियां हैं। पहली है डायरेक्ट विधि, डायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग, दूसरी है आपकी इनडायरेक्ट, मीन्स दूसरी है आपकी indirect, indirect resistance heating. Direct और इनडायरेक्ट में क्या अंतर है? डायरेक्ट में ये अंतर है फ्रेंड्स कि डायरेक्ट जो रेजिस्टेंस हीटिंग है उसमें जो हमारा हीटिंग एलिमेंट होता है वो डायरेक्टली हमारे जो फ्यूल है या फिर जो चार्ज है, फ्यूल तो नहीं कह सकते, जो आपका घान है जो चार्ज है उसके डायरेक्टली संपर्क में होता है।
मीन्स अगर मैं ऐसा कोई लेयर बनाऊं, इसके अंदर हमारा जो वर्किंग, जो हमारा मोल्टेड मटेरियल है या फिर जो हमारा जिसको हमको पिघलाना है वो मटेरियल है, वो इसके अंदर फिल है। अब हमारा जो रजिस्ट, रज, प्रतिरोध है, एलिमेंट है, वो डायरेक्टली हम इसी के कॉन्टैक्ट में ऐसे लगा देते हैं और यहाँ से हम करंट फ्लो कराते हैं। तो इस प्रकार की जो हीटिंग हो रही है डायरेक्टली, उसको डायरेक्ट हीटिंग कहते हैं, डायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग। अब इनडायरेक्ट की बात करें तो इनडायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग ऐसी होती है, एक अलग चैम्बर में हम क्या करते हैं, हीटिंग एलिमेंट को डालते हैं फ्रेंड्स। ये है आपका हीटिंग एलिमेंट, इसको अलग चैम्बर में डाल दिया। यहाँ पर आपका मोल्टेड मटेरियल है, मीन्स जिसको आपको पिघलाना है, घान है। इसमें आपने क्या किया, विद्युत धारा प्रवाहित कराई। जब आप विद्युत धारा प्रवाहित कराओगे तो जूल्स लॉ के अनुसार, अभी मैंने आपको जूल्स लॉ बताया आई स्क्वायर आर टी, इसके अनुसार यहाँ पर हीट जनरेट होगी। जब हीट जनरेट होगी तो हीट रेडिएशन की फॉर्म में क्या करेगी, इस वाले जो घान है इसमें ट्रांसफ़र हो जाएगी और इस प्रकार क्या होगा, ये वाला चार, ये वाला जो चार्ज है वो आपका मेल्ट हो जाएगा। तो रेजिस्टेंस हीटिंग की दो विधियां हैं friends, option A is the right answer. Next पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व में कहा गया है, एक कमरे को विद्युत तापन करने के लिए कौन सा हीटिंग मेथड यूज़ करते हैं। तो जो आपका कमरा है उसको गर्म करने की बात कही गई, तो अगर कमरे को गर्म करने की हीटिंग की बात करेंगे तो हम रेजिस्टेंस हीटिंग की बात करते हैं फ्रेंड्स। तो option A is the, sorry B is the right answer. Resistance heating को हम कमरे के विद्युत तापन में यूज़ करते हैं या फिर इस मेथड को यूज़ करते हैं कमरे को हीट करने के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन बोला गया निम्नलिखित में से किस तापन विधि का पावर फैक्टर लीडिंग होता है। तो मैं आपको बता दूं, लीडिंग पावर फैक्टर, अगर आपने कैपेसिटर का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा तो कैपेसिटिव अगर लोड होता है तो उसका जो पावर फैक्टर होता है वो क्या होता है, लीड करता है। अगर मैं फेजर डायग्राम बनाऊं फ्रेंड्स, ये आपका वोल्टेज हो गया, और अगर कैपेसिटर का केस है तो जो आपकी करंट होती है वो लीड करती है at an angle 90 degree, 90 degree से लीड कर रही है। अब यहाँ पर यही बोला गया है कि किस विधि का पावर फैक्टर लीडिंग होता है। तो अगर मैं आपको डायलैक्ट्रिक की बात करूं तो डायलैक्ट्रिक में क्या फॉर्म होता है, डायलैक्ट्रिक में आपका कैपेसिटेंस फॉर्म होता है। इस तरह से हम डायलैक्ट्रिक हीटिंग करते हैं फ्रेंड्स। इसके अंदर जिसको भी हमको गर्म करना होता है उस मटेरियल को इसके अंदर लगा देते हैं और एक पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ बनाते हैं, नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पर बनाते हैं। पॉजिटिव से नेगेटिव क्या होना शुरू हो जाता है, आपका जो चार्ज है उसका फ्लो होना शुरू हो जाता है। तो इस प्रकार क्या होगी आपकी जो हीटिंग है वो ये डायलैक्ट्रिक हीटिंग कहलाएगी। और डायलैक्ट्रिक हीटिंग में क्या होगा, पावर फैक्टर लीडिंग होगा। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है फ्रेंड्स, ये पूछा जा सकता है कि पहला तो ये क्वेश्चन बन रहा है कि पावर फैक्टर लीडिंग होता है तो डायलैक्ट्रिक हीटिंग में होगा, और दूसरी ये बोलेगा कि डायलैक्ट्रिक हीटिंग का पावर फैक्टर होता है तो लीडिंग पावर फैक्टर होता है, याद रखना, ठीक है, वाइस वर्सा है एक दूसरे के। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में बोल रहा है रेजिस्टेंस हीटिंग कौन सी सप्लाई होती है, मतलब कौन सी सप्लाई पर वर्क करती है, कौन सी सप्लाई, कौन सी सप्लाई यूज़ होती है रेजिस्टेंस हीटिंग में। इसको करिएगा यहाँ पर फ्रेंड्स, लिखिएगा में, रेजिस्टेंस हीटिंग में कौन सी सप्लाई यूज़ होती है। तो मैं आपको बता दूं रेजिस्टेंस हीटिंग में जो सप्लाई है वो आपकी एसी सप्लाई यूज़ होती है फ्रेंड्स। रेजिस्टेंस हीटिंग में आपकी सप्लाई एसी यूज़ होती है, ना कि डीसी, ना कि बोथ, इनमें से कोई नहीं। तो option B is the right answer. Next पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 15 में कहा गया है हीटिंग एलिमेंट की प्रॉपर्टी होती है। तो अगर मैं हीटिंग एलिमेंट के प्रॉपर्टीज़ की बात करूं तो प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होगी। ऑप्शन ए बोल रहा है आपका हाई रजिस्टिविटी होना चाहिए, बी बोल रहा है हाई मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए, सी बोल रहा है low temperature coefficient of resistance होना चाहिए, डी बोल रहा है ऑल ऑफ द एबव। तो मैं आपको बता दूं जो आपका हीटिंग एलिमेंट है उसकी प्रॉपर्टी क्या-क्या होना चाहिए। तो उसकी प्रॉपर्टी होना चाहिए हाई रजिस्टिविटी होना चाहिए उसकी, ज़्यादा से ज़्यादा उसकी रजिस्टिविटी जब हाई होगी तो उसका रजिस्टेंस भी हाई होगा, जब रजिस्टेंस हाई होगा तो जो आपका हीट है वो ज़्यादा जनरेट होगी। कैसे? क्योंकि अगर हम इसको जूल्स लॉ के माध्यम से देखें फ्रेंड्स, तो जूल्स लॉ क्या कहता है, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी। अब जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा उतनी ज़्यादा यहाँ पर हीट जनरेट होगी। रेजिस्टेंस को हाई बनाने के लिए हमारी जो रजिस्टिविटी होती है उसको हाई करना ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका हाई मेल्टिंग पॉइंट। तो मेल्टिंग पॉइंट भी हाई होना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि हम जो एलिमेंट यूज़ कर रहे हैं दूसरे मेटल को मेटल को पिघलाने के लिए, तो कहीं ऐसा ना हो कि दूसरा मेटल तो ना पिघले, उससे पहले हमारा जो एलिमेंट है वो ही पिघल जाए। तो उस चीज़ को रिमूव आउट करने के लिए, बचाने के लिए कि हमारा मेटल से पहले हमारा एलिमेंट ना पिघले, तो उसको हम बनाएंगे हाई मेल्टिंग पॉइंट। मीन्स उसका जो हाई मेल्टिंग मेल्टिंग जो पॉइंट होता है वो बहुत हाई होगा, ठीक है। Low temperature coefficient of resistance, इसका मतलब ये है कि टेम्परेचर इंक्रीज हो उसके साथ साथ जो आपका रेजिस्टेंस है वो बहुत कम वैल्यू में या बिल्कुल चेंज ना हो, या फिर अगर चेंज हो तो बहुत कम उसकी वैल्यू में वेरिएशन आए, तो इस प्रकार को बोलते हैं low temperature coefficient of resistance. तो ये तीनों गुण उसमें होना चाहिए, तो आपका डी वाला ऑप्शन हो, हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में कहा गया फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 16 में बोला कोर टाइप इंडक्शन हीटिंग के निम्न प्रकार हैं। तो कोर टाइप इंडक्शन हीटिंग के कौन कौन से प्रकार होते हैं? तो हॉरिजॉन्टल इंडक्शन हीटिंग और वर्टिकल इंडक्शन हीटिंग दोनों ही इसके प्रकार हैं। तो option B is the right answer, A and B. Horizontal जो इंडक्शन हीटिंग वो भी होती है और वर्टिकल भी होती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। 17 क्वेश्चन नंबर में बोल रहा है इंडक्शन हीटिंग में सप्लाई फ्रिक्वेंसी को रखते हैं। तो मैं आपको बता दूं जो इंडक्शन हीटिंग है फ्रेंड्स, दूसरा क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि कौन-कौन सी हीटिंग में फ्रिक्वेंसी का यूज़ होता है, या फिर फ्रिक्वेंसी किस पर डिपेंड, कौन-कौन सी हीटिंग में अधिक या महत्वपूर्ण रोल अदा करती है, भूमिका निभाती है। तो मैं आपको बता दूं जो फ्रिक्वेंसी है उसका कॉन्सेप्ट हमारी इंडक्शन हीटिंग में भी आता है और जो फ्रिक्वेंसी है उसका कॉन्सेप्ट हमारा डायइलेक्ट्रिक हीटिंग में भी आता है। तो फ्रेंड्स अगर मैं आपको बता दूं कि डायइलेक्ट्रिक हीटिंग, तो डायइलेक्ट्रिक हीटिंग में भी होगा और इंडक्शन हीटिंग में भी होगा। इस बिहाफ पर आपका जो ऑप्शन जो मैंने क्वेश्चन बताया था उसके आधार पर आपका हो जाएगा कि अगर फ्रिक्वेंसी की बात करें तो आपका डायइलेक्ट्रिक हीटिंग में भी और इंडक्शन हीटिंग में भी दोनों में आपकी फ्रिक्वेंसी का रोल है, ठीक है। ये तो बात रही फ्रिक्वेंसी। अब पूछा क्या जा रहा है, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि इंडक्शन हीटिंग में सप्लाई फ्रिक्वेंसी को रखते हैं, तो मैं आपको बता दूं 25 हर्ट्स हम रखते हैं। कौन सी इंडक्शन, कौन सी हीटिंग में, तो इंडक्शन हीटिंग में। अगर हम इंडक्शन हीटिंग की बात करें तो जो फ्रिक्वेंसी होती है तो वो होती है आपकी 15 हर्ट्स। तो 25 हर्ट्स आपकी फ्रिक्वेंसी हो गई किसमें, इन इंडक्शन हीटिंग में। क्वेश्चन नंबर 18 में है डायइलेक्ट्रिक हीटिंग में ऊष्मा उत्पादन निम्न सूत्र से होती है। किसमें, डायइलेक्ट्रिक हीटिंग की बात कही गई तो डायइलेक्ट्रिक हीटिंग का अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि इसमें क्या होगा, आपकी कैपेसिटर फॉर्म होता है, तो कैपेसिटर की जो हीट है वो कैसे जनरेट होगी देख लीजिएगा यहाँ पर two pi F C B square cos phi इस फॉर्म में। अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये आपकी हीट तो जनरेट हो रही है, पर ये ऊष्मा, आपका ऊष्मा का नियम है, जूल्स लॉ है ये, ठीक है। तो ये वाला नहीं है ऑप्शन, गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, तो option B is the right answer, H equal to two pi F C V cos phi. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर एटीन नाइनटीन में कहा गया है, क्वेश्चन नंबर 19 में कह रहा है माइक्रोवेव, माइक्रोवेव्स को हिंदी में बोलते हैं फ्रेंड्स सूक्ष्म तरंग भट्टी, माइक्रोवेव ओवन में यूज़ करते हैं। तो माइक्रोवेव ओवन में क्या यूज़ करते हैं, ऑप्शन ए है आपका फ्रिक्वेंसी कन्वर्टर, ऑप्शन बी है आपका ऑटोमेटिक ऑन ऑफ सिस्टम। तो फ्रेंड्स माइक्रोवेव ओवन की बात करें तो हम जो फ्रिक्वेंसी है फ्रिक्वेंसी कन्वर्टर उसको भी यूज़ करते हैं, ऑटोमेटिक ऑन और ऑफ सिस्टम को भी यूज़ करते हैं। तो option C is the right answer, A and B, ठीक है। नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आपका 20 में कहा गया है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 20 में बोल रहा है वे माइक्रोवेव ओवन में कितनी फ्रिक्वेंसी यूज़ होती है। तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि जब इसमें आपका फ्रिक्वेंसी कन्वर्टर सिस्टम यूज़ हो रहा है तो यहाँ की फ्रिक्वेंसी भी जानी जाएगी। तो 50 हर्ट्स नहीं होती है, 100 हर्ट्स भी नहीं होती है, 45 हर्ट्स भी नहीं होती है, बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है 2450 मेगा हर्ट्स। तो ये फ्रिक्वेंसी है फ्रेंड्स, इसको नोट डाउन करते हुए चलिएगा। इतनी ज़्यादा माइक्रोवेव्स जो हम आपकी ओवन है उसमें इतनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी की जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की वेव है उसको फ्लो कराया जा, जाता है, जिससे क्या हो, जो भी आपका मटेरियल आपको पकाना है, जो भी आपका पदार्थ है उसको पकाना है या फिर गर्म करना है, तो वो क्या हो, बहुत कम समय में जल्द ही हीट हो जाए या बनना शुरू हो जाए। तो माइक्रोवेव का आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ है, माइक्रोवेव ओवन्स का आपके जो बड़े-बड़े होटल्स वगैरह होते हैं उसमें इसका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है फ्रेंड्स माइक्रोवेव ओवन का। तो इसको भी इस कॉन्टेक्स्ट में भी याद रखते हुए चलेगा कि इसके एप्लीकेशन की बात कहेगा तो बड़े-बड़े जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं, जो फैक्ट्रीज़ होती हैं, वहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है। साथ के साथ आपका जो होटल्स होते हैं वहाँ यूज़ करते हैं इसका, और साइंटिफिक रिसर्च एंड, अ, आपका रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भी इसका यूज़ करते हैं। तो आर, अ, नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 21 में कहा गया 21 वाले में निम्नलिखित में से कौन सी तापन विधि सप्लाई फ्रिक्वेंसी पर निर्भर करती है। अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि ये भी पूछा जा सकता है कि सप्लाई फ्रिक्वेंसी पर कौन-कौन सी ऐसी तापन विधि है जो निर्भर करती हैं। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो आपकी नहीं, यहाँ पर बोल रहा है नहीं करती है, तो पहले वो देख लो जो करती है। तो अगर डायलैक्ट्रिक हीटिंग की बात करूँ तो डायलैक्ट्रिक हीटिंग करती है सप्लाई फ्रिक्वेंसी पर कार्य। अगर मैं बात करूँ इंडक्शन हीटिंग, तो इंडक्शन हीटिंग भी आपकी सप्लाई फ्रिक्वेंसी पर कार्य करने वाली है। अगर मैं सी की बात करूँ रेजिस्टेंस, इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस हीटिंग, तो ये फ्रिक्वेंसी पर काम नहीं करने वाली है, तो आपका ऑप्शन सी वाला करेक्ट हो जाएगा friends, option C electric resistance heating. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 22 में कहा गया है इलेक्ट्रिक आर्क हीटिंग के लिए कौन से इलेक्ट्रोड का प्रयोग करते हैं। तो इलेक्ट्रिक आर्क हीटिंग की बात कही गई, तो अगर मैं आपको बता दूं इलेक्ट्रिक आर्क हीटिंग में कौन से इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं, तो फ्रेंड्स ग्रेफाइट का यूज़ करते हैं, क्योंकि ग्रेफाइट की जो ग्रेफाइट का जो टेम्परेचर है तो वो लगभग आपका 300 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, थ्री सॉरी थ्री हंड्रेड नहीं थ्री थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड होता है। सबसे ज़्यादा इन सभी में सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा जो यूज़फुल है तो वो हमारा ग्रेफाइट है, useful in the sense of कि आपके टेम्परेचर के बिहाफ पर। तो आप यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे इलेक्ट्रिक आर्क हीटिंग में, इलेक्ट्रिक आर्क हीटिंग में हम ग्रेफाइट यूज़ करते हैं। जबकि अगर मैं बात करूँ टंगस्टन, तो टंगस्टन भी यूज़ करते हैं, लेकिन टंगस्टन का एप्लीकेशन अलग होता है। यहाँ इलेक्ट्रिक आर्क हीटिंग में हम टंगस्टन को नहीं यूज़ करते हैं, हम ग्रेफाइट को यूज़ करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन नंबर 23 बोल रहा है इंडक्शन फर्नेस का उपयोग करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं इंडक्शन फर्नेस का उपयोग कहाँ पर करते हैं। ऑप्शन ए बोल रहा है एल्युमिनियम को पिघलाने में, बी बोल रहा है हीट ट्रीटमेंट में, सी बोल रहा है आपका इंस्ट्रूमेंटेस सॉरी इंसुले फ्रेंड्स एक सेकंड रुक जाइएगा। नेक्स्ट है आपका 23 क्वेश्चन नंबर में वो कहा गया है फ्रेंड्स इंडक्शन फर्नेस का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए एल्युमिनियम को पिघलाने में, ऑप्शन बी हीट ट्रीटमेंट में, ऑप्शन सी इंसुलेटिंग मटेरियल को हीट करने में, डी है ऑल ऑफ द एबव। तो फ्रेंड्स अगर मैं बता दूं आपको कि जो आपकी इंडक्शन फर्नेस होती है उसका जो यूज़ है वो एल्युमिनियम को पिघलाने में नहीं होता है, इंसुलेटिंग मटेरियल को पिघलाने में नहीं होता है, आपका जो यूज़ है वो होता है हीट ट्रीटमेंट में। तो हीट ट्रीटमेंट में हम किसका यूज़ करते हैं, इंडक्शन फर्नेस का। तो फ्रेंड्स ये रहे आज के आपके 23 क्वेश्चन, कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने साथियों के साथ इसको शेयर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स हम बता दें कि हमारे इस चैनल पर हमने EDD सेकंड को फिनिश करा दिया है, अब हम UEE को फिनिश करा रहे हैं। साथ के साथ आज से ही आपका जो IMRE है उसको भी स्टार्ट करेंगे और एग्जाम से पहले हम आपका इसका भी जो MCQ सीरीज है उसको कवर कराएंगे, क्योंकि आपको पता है MCQ सीरीज चल रही है और MCQ सीरीज़ कराने के बाद फिर हम आपके वन लाइनर क्वेश्चन लेकर आएंगे। फ्रेंड्स वन लाइनर क्वेश्चन लेकर आएंगे और वन लाइनर के साथ साथ आपका ऑनलाइन टेस्ट भी कराएंगे, जिससे क्या हो आप एग्ज़ाम देने में बिल्कुल प्रॉब्लम क्रिएट ना हो आपके साथ, आप फैमिलियर हो जाओ, तो हम आपका ऑनलाइन टेस्ट भी कंडक्ट कराएंगे और वो भी अपने एक सॉफ्टवेयर के माध्यम से, ठीक है। तो इससे ये रहेगा कि आप अच्छे से उसको प्रिपेयर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने साथियों के साथ शेयर कर लीजिएगा।